वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
तो चलिए एक्वेरियस, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपके माइंड में बहुत कुछ चल रहा है, लेकिन आप उतना कर नहीं रहे हैं या कर नहीं पा रहे हैं। अब देखिए, कुछ के लिए हो सकता है कि आप ही थोड़े से आलसी हो रहे हैं या फिर आप ही थोड़ा ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, आप ही you know again मैं कहूँगी कि इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप करना चाह रहे हैं लेकिन कर ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। जो भी हो, देखिए इस कार्ड का मकसद यही होता है, या मैसेज मैं कहूँगी यही होता है कि आपने अपनी डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करना है, क्योंकि बहुत सारे चांसेस हैं इस वीक आप अपने गोल, अपने मकसद पे भी फोकस नहीं कर पा रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आप अपनी डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करें, अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करें, और जो भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हों कोशिश करें कि बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन लें। यानी कि विजन क्रिएट कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, ख्वाब देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे इस डायरेक्शन में, तब तक आप जितने भी ब्यूटीफुल ख्वाब देख लें, जितना भी ब्यूटीफुल विजन क्रिएट करें, वो आपका रियलिटी में मैनिफेस्ट नहीं होगा। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। Otherwise again a neutral card, कुछ भी खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा जगहों पे लगी हुई हैं, यानी कि कभी कुछ माइंड में आ रहा है, कभी कुछ माइंड में आ रहा है, आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और जब हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं तो एंड ऑफ द वीक में हमें लगता है कि you know कुछ कंस्ट्रक्टिव नहीं हुआ इस वीक में, इसको और अच्छे से हम यूटिलाइज कर सकते थे, हमारा टाइम एनर्जी वेस्ट हो गया। तो मोटा माटी देखिए इस वीक आपने ख्याल रखना है अपनी एनर्जी को आप फालतू की चीज़ों में ना लगाएं, आप फालतू की चीज़ों में वेस्ट ना करें। अगेन एक goal starting of the week में बनाएं और डिस्ट्रैक्ट ना हो और उसी पे ही फोकस करते हुए एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे तो by the end of the week आपको लगेगा कि बढ़िया गया वीक, नहीं तो आप थोड़ा सा you know मायूस इन द सेंस नॉट कि कोई चीज़ खराब हो रही है, बट यस कि उतना कंस्ट्रक्टिवली इस वीक को आप नहीं यूटिलाइज कर पाए।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, सोशलाइज करने की बात करता है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग की बात करता है, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करने की बात करता है, इंटरैक्ट करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए छोटा मोटा कोई फंक्शन, छोटा मोटा कोई सेलिब्रेशन, रीयूनियन, गेट टुगेदर हो सकता है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। कुछ के लिए यू नो आपका कोई एक खास इंसान है उसके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए रिलेशनशिप्स अहम रहते हुए दिख रहे हैं और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें ज़्यादा सोशलाइज करते हुए दिख रहे हैं। फन, मज़ा, मस्ती, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग पर्सनल फ्रंट में रहते हुए दिख रही है। एंड एस्ट्रोलॉजी से द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना
एरीज यानी कि बुर्ज दिलो, जिनके पास अपनी डेट ऑफ बर्थ अगर नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम एस से शुरू होता हो और जो है, अ, आपका नाम एस से शुरू होता है और आपके पास अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो भी आप इस सितारे से मदद बिल्कुल ले सकते हैं। एक्वेरियन सबसे पहले तारीखों को नोट कर लीजिए। ट्वेंटियथ ऑफ अक्टूबर से हम इसे शुरू करेंगे और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर पे एंड करेंगे। तो एक्वेरियन सबसे पहले हम जाएंगे तारीखों के ऊपर। ट्वेंटियथ और ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, अल्लाह का शुक्र है, अ, अज़दवाजी, सॉरी, आपकी लव हाउस में भी एक्वेरियन सितारा अच्छा मौजूद है, आपके बच्चों वाले हाउस में भी सितारा अच्छा मौजूद है और आपको यहाँ पे सितारे की जो सपोर्ट है इन एरियाज में आपको मिलती हुई नज़र आ रही है। आपका बेबी हाउस और आपका जो है, अ, लव लाइफ का एरिया, अल्लाह पाक करे ऐसा लव क्लिक हो कि आप उसको आगे अपनी परमानेंट रिलेशनशिप में लॉक कर लें। अच्छा जी, twenty second, twenty third and twenty fourth, ये तीन तारीखें। अच्छा, यहाँ पे ये तीन तारीखें पहले आप नोट कर लीजिएगा, बात थोड़ी यहाँ पे लंबी है। सितारा फॉल किया था एक्वेरियंस, मैंने आपसे कहा था कि फिफ्थ ऑफ सितंबर से इसका फॉल हुआ है और ये, अ, फोर्थ नवंबर को यहाँ से एग्जिट करेगा और ये इस, अ, क्राइसिस वाले दो महीनों की ये आखिरी तीन तारीखें हैं कि आपने अपनी जॉब एरिया में भी ज़रा विजिलेंट रहना है और अपनी हेल्थ पे आपने ख़ास तौर पे तवज्जो देनी है, क्योंकि जान है तो जहान है ना। तो यहाँ पे आपने ख़ास तौर पे उस पे जो है काम करना है और अपना बहुत ध्यान रखना है इन तीन तारीखों के अंदर।
तो एक्वेरियंस जो है यहाँ पे, अ, जो सितारा वहाँ पे, अ, फॉल था, बस ये आखिरी हिट है। आपने अपना सदका दे दीजिएगा, दुआ कर लीजिएगा ताकि ना मुलाजमत के मामलात पे कुछ सख्ती आए एक्वेरियंस, ना जो है आपके उसमें आए हेल्थ एरिया के ऊपर जो है। और इन तीन तारीखों में अपना ज़रा ख़ास ध्यान रखिएगा। ट्वेंटी फिफ्थ, ट्वेंटी सिक्स ये इजी हैं, आप भी हमें ज़रा आसान और ज़रा बेहतर जोन में नज़र आ रहे हो, बेहतर है। इस वक्त आप अगर कोई अपना, आ, मुतालबा मनवाना चाहते हो अपने, आ, अज़दवाजी पार्टनर से या बिजनेस पार्टनर से, तो टाइम इस वक्त अल्लाह के हुक्म से आपको सपोर्ट करेगा। ट्वेंटी सेवेंथ, ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ, ये जो तीन तारीखें हैं इसमें ज़रा, अ, फाइनेंशियली आपने बहुत केयरफुल रहना है। कोई बड़ी सेलिंग बाइंग नहीं करनी, और अगर नागुज़ीर है करनी तो फिर आपने उसी माल में से कुछ हिस्सा अल्लाह से तिजारत करके उसको इनिशिएट या आपने प्रोसेस में डालना है, अगर मजबूरी है करना आपके लिए, ताकि जो है आपको, अ, वो चीज़ें हिट ना करें। लेकिन इंशाअल्लाह जैसे आप फर्स्ट नवंबर के पास पहुंचोगे तो ये सितारे का कियोस्क ख़त्म हो जाएगा, तो अब आप बिल्कुल करीब हैं। हाँ, अगर तो नागुज़ीर है तो फिर अल्लाह से तिजारत करके शुरू कीजिए ताकि अल्लाह पाक का मशवरा, अल्लाह पाक की खैर व बरकत उसमें ऐड हो जाए। उसके बाद जी हम देखते हैं कि, अ, दो सितारे जो है एक्वेरियंस, एक फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर से और एक ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर से इसने जगह बदली। ये एक्वेरियंस अल्लाह करे जो ज़ाती कारोबार में है एक्वेरियंस, उनके लिए रास्ते बनाएगा, उनके लिए रास्तों को आसान करेगा, उनके लिए, अ, जो है कोई नई अपॉर्चुनिटीज़, नए मौक़े लेके आ सकता है। तो इसके लिए आप विजिलेंट भी रहिए ताकि आप जो है ग्रैब कर सकें उन अपॉर्चुनिटीज़ को जो है ना। तो आपने अपने आप को ज़रा सॉलिड और अटेंटिव रखिएगा। फिर एक सितारा जो एटीन्थ ऑफ अक्टूबर से जिसने जगह बदली, वो आपको, अ, कोजी कर रहा है अपने दोस्तों वाले एरिया में, लव लाइफ के एरिया में, बच्चों से रिलेटेड एक्वेरियंस जो आपके मामलात हैं, और कोई दुनियावी ख्वाहिशात के पूरा करने में भी। और अगर इन चीज़ों में किसी दोस्त की मदद रिक्वायर्ड है तो वहाँ से भी हमें जो है आपकी उम्मीद पूरी होती हुई नज़र आती है। तो अल्लाह ताला आपके रास्ते यहाँ पे आसान फरमाए और आपके लिए बहुत आसानियाँ हों। तो ये था जी, आ, जो है एक्वेरियंस, आ, जो है हमारा हॉरोस्कोप, जिसमें मैंने आपसे तीन तारीखों में तो कहा है सेहत और work, twenty second, twenty third and twenty fourth अक्टूबर की तीन तारीखें। फिर सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस अक्टूबर फाइनेंशियल एरिया में केयरफुल, ये बस उसके बाद मतलब जो है आप निकल जाओगे इन क्राइसिस। और आखिरी जो वार्निंग जोन चल रहा है वो जो मैं हर हफ्ते रिमाइंडर देती हूँ कि आप लोगों ने किसी ऐसे फड्डे में नहीं पड़ना जिसमें लीगल मैटर्स के अंदर जाने का अंदेशा हो। उसके बाद आपने आ, कोई ऐसा आ, जो है ससुराली मामलात या ख़ानदानी ताल्लुकात में ज़िप लगा के चलना है, कोई पंचायत नहीं करनी। देन वो एक्वेरियन जो चाहते हैं इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पे माइग्रेट करना, हिजरत करना, तो अभी अगर यहाँ तक अगर आपकी पॉसिबिलिटी या इम्कानात नहीं बन सके तो अब सिर्फ पांच उंगलियों का डिस्टेंस रह चुका हुआ है। तो अगर तो पेंडिंग कर सकते हैं तो अच्छे वक्त का इंतज़ार कर लीजिएगा। इंशाअल्लाह 2025 में वो वक्त मार्च से आपके लिए शुरू हो जाएगा। और एक्वेरियन स्टूडेंट्स, आपके पास क्योंकि टाइम की चॉइस नहीं होती, तो जो मेरे एक्वेरियन स्टूडेंट्स और लियो स्टूडेंट्स हैं, ये मैं बार बार दोनों को कहती हूँ, इस वक्त आपने पढ़ाई के लिए अपनी ज़ात को फना करना है। आपने ये नहीं सोचना कि मेरे मन में क्या चल रहा है या मुझे ज़िंदगी से क्या चाहिए। इस वक्त आपके पास ऑप्शन नहीं है और आपने जान मारनी है। इस वक्त हम आपको यहाँ पे बिल्कुल रिलैक्स नहीं कर सकते ताकि हम आपको जितना मोटिवेट करके निकालें जो है इस सिचुएशन से। और उसके बाद जो है आपको अपनी सख्त मेहनत का नतीजा अगले मार्च से नज़र आना शुरू हो जाएगा। पढ़ाई आसान लगेगी। अभी आपको ज़रा मेहनत करनी है और को अगर हो सके तो कोर्ट कचहरी के मामलात से जितना दूर रह सकते हैं, क्योंकि अगर आप फंस गए किसी पेपर वर्क में या किसी लीगल मैटर में तो फिर जाके मार्च अप्रैल 2025 में आपकी जान खलासी होती है। तो ये आप ज़रा यहाँ पे ज़रा केयरफुल इन चीज़ों में रहिएगा। बाकी अल्लाह पाक आपके रास्ते जो है वो उनको आसान फरमाए। जी, अब आखिरी।